आपकी अपने चैनल Pakwaano ka Zayka में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं पाव भाजी की रेसिपी लेके आई हूँ, लेकिन एकदम डिफरेंट तरह तरह की पाव भाजी बनाऊंगी। आपने बहुत तरह की पाव भाजी खाई होगी, ऐसे तो सब मिक्स वेजिटेबल पाव भाजी बनती है, आपने आलू की भी खाई होगी, लेकिन मैं एकदम नए तरह टेस्ट की नई पाव भाजी लेके आई हूँ, रेसिपी लेके आई हूँ, जो बहुत ही टेस्टी होगी और विंटर सीजन में तो बहुत ही स्पेशल, इसको खाना बहुत ही अच्छा लगेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उसके लिए मैंने चार मीडियम साइज़ के टमाटर ले लिए हैं, दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं। तो प्याज को हम रफली एकदम छोटा छोटा काट लेंगे, महीन महीन, बहुत मोटे नहीं होने चाहिए, पतला पतला हमको काटना है। और चॉपर में रख के काट सकते हैं, चाहे ऐसे आप चाकू से भी काट ले लीजिए हाथ में लेके, जिससे आपको सुविधा हो, जिससे आपको इजी लगता है काटने में, वैसे आप काट लीजिए। तो हमको ऐसे हाथ से काटना ज़्यादा इजी लगता है। मैंने प्याज काट लिया, हम इसी तरह टमाटर को भी अच्छे से हमने वॉश कर लिया। अब उसका आगे का जो हरा वाला भाग होता है उसको निकाल देंगे, ऊपर का, उसके छोटे छोटे पीस में काट लेंगे। दो तीन ऐसे कट लगा दीजिए, फटाफट कट जाता है। सारे टमाटर हम इसी तरह काटेंगे। आप इस पाव भाजी को ज़रूर बनाइएगा, देखिएगा आपको कितना अच्छा टेस्ट लगेगा। ये मैंने एग बॉयल किया, छः पीस हमने एग बॉयल करके रख लिया है। इसको ऐसे चार भाग कर लेंगे, एक एक ऐसे हम पीस में लंबे लंबे काट लेंगे ऐसे। अब एकदम बहुत गर्म नहीं है, फिर भी गर्म है, देखिए एकदम इसमें भाप निकल रही है। तो हम ऐसे लंबाई में सारे एग को हम ऐसे लंबाई में काट लेंगे। और ये विंटर्स और एग लवर्स के लिए एक तो बहुत ही, बहुत लोग एग ज़्यादा पसंद करते हैं, रोज़ एग खाना चाहते हैं, तो उनके लिए तो बहुत ही अच्छी है, बहुत ही अच्छे टेस्ट की बनेगी। ये सब मैंने काट लिया। अब गैस पे हमने कढ़ाई चढ़ा के चार पाँच टेबल स्पून हमने ऑयल डाल दिया इसमें। अब मैंने जो मैंने प्याज काट के रख रखा था इसको डाल देंगे, इसको हम फ्राई करेंगे। अभी गैस के मैंने हाई रखा है जिससे जल्दी जल्दी हो जाए। तो ऐसे लगातार चलाते हुए हमको पहले थोड़ा फ्राई कर लेना है। बहुत ज़्यादा हमको लाल नहीं करना है, हमने थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। थोड़ा देखिए ट्रांसपेरेंट होगा। हम इसमें एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। ये डाल दिया। अब इसको भी भून लेंगे इसी के साथ।
बहुत ज़्यादा हमको कुछ नहीं भूनना है, मैं थोड़ा थोड़ा इसको भूनेंगे, जैसे जैसे कच्चा टेस्ट नहीं रह जाए। तो देखिए भून गया है। अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे, हमने हल्दी डाल दिया हाफ़ टी स्पून और दो डेढ़ टेबल स्पून हमने भर के इसमें पाव भाजी मसाला डाला है, one and half, one teaspoon जीरा पाउडर डाल दिया है, सॉरी गरम मसाला डाला है और हाफ़ टी स्पून और वन टी स्पून हमने भर के जीरा पाउडर डाल दिया है। अब इसको अच्छे चला लेंगे, थोड़ा सा पानी डाल देंगे जिससे कि मसाले मेरे जले नहीं। एक दो टेबल स्पून हमने पानी डाल दिया है। इसको चलाते हुए भूनेंगे। गैस की फ्लेम थोड़ा मीडियम कर दिया है, जिससे मसाले जले नहीं, तेज़ में बहुत जल्दी जल जाएंगे। तो हमको अच्छे से भूनना है जिससे मसाले अच्छे से भून भी जाएँ और जले भी नहीं। तो गैस की फ्लेम मैंने मीडियम कर दिया, लगातार चलाते हुए हम भून जाएँ। तो लगातार चलाते हुए भूनेंगे। अब हम टमाटर डाल देंगे, जो मैंने टमाटर काट के रखे वो डाल देंगे और इसको भी हम मिक्स करते हुए भूनेंगे। तो हमको इसको तब तक भूनना है जब तक कि टमाटर गल नहीं जाए। अब थोड़ा सा नमक डालेंगे, टमाटर डालने के बाद ही नमक डालना चाहिए। तो वन टीस्पून इसमें नमक डाल लेंगे और अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालिएगा। अब इसको लगातार दबाते हुए दबा दबा के इसे भूनेंगे जिससे टमाटर अच्छे से मिक्स हो जाए और गल जाए। ऐसे दबाते दबाते हम इसको भूनेंगे। एक बार इस पाव भाजी को ज़रूर बना के देखिएगा, बहुत अच्छी लगती है एग पाव भाजी। ऐसे दबाते दबाते हम इसको भूनें जिससे जल्दी से गल भी जाएंगे, दबा दबा के हम करेंगे और मिक्स भी हो जाएंगे, जल्दी गल जाएंगे। तो हम इसको ऐसे दबा दबा के वो अच्छे से देखिए चला चला के मिक्स करते हुए भून रहे हैं। अगर आपको लगे कि मसाला गल रहा है, अरे जल रहा है, पानी कम है, तो थोड़ा सा आप एक चम्मच दो चम्मच पानी और इसमें डाल लीजिएगा भूनने तक। ऐसे ऑयल है तो थोड़ा सा ऑयल डालिए, मैंने अभी एक चम्मच इसमें ऑयल डाला था। भून गया, हम एग मैंने काट के रखे थे उसके सारे पीस हम इसमें डाल देंगे।
सारे पीसेस में उसको हम अच्छे से मसालों को एग के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारे एग को हम मिक्स हुए, लेकिन अब पाव भाजी तो क्योंकि एकदम मिक्स बनती है तो हम सारे एग को ऐसे ऐसे छोटे छोटे पीस में तोड़ लेंगे। एकदम एग जब मिक्स कर लेंगे वो उस तरह का अच्छा नहीं लगेगा तो हम बस, अगर आप लोग को वैसे पसंद है तो आप एकदम एग को मिक्स कर सकते हैं। जब बॉयल था उसी समय एकदम फोड़ फोड़ के कर सकते हैं, लेकिन हमको एकदम महीन नहीं अच्छा लगता है। छोटे छोटे पीस रहेंगे तो अच्छा लगेगा तो हम छोटे छोटे पीस में इसको कट करते जाएँगे, स्पून से भूनते जाएँगे, चलाते जाएँगे। ऐसे बस कट करते जाइए, भूनते जाइए छोटे छोटे जहाँ आपको दिखे कि पीस बड़े हैं तो उसको आप स्पून से ऐसे तोड़ते जाइए। Egg Bhaji Pav है तो एग इसके टुकड़े जो पीस आएँगे तो वो अच्छा लगेगा। तो इसीलिए हम इसको एकदम मैश नहीं कर दिया है हमने, हम इसको ऐसे छोटे छोटे पीस में और तोड़ते जाएँगे। जो पीस हमको बड़े लगेंगे उसको आप ऐसे स्पून से तोड़ते जाइए। जो भी देखिए हम मिलाते जा रहे हैं तो हम भूनते भी जा रहे हैं साथ में, थोड़ा सा पानी डाल देंगे। बहुत ज़्यादा हमको पतला भाजी नहीं चाहिए। अगर आप लोग बहुत ग्रेवी वाली भाजी खाना चाहते हैं तो उसमें पानी और डाल लीजिए, लेकिन हमको ग्रेवी वाली नहीं पसंद है इसलिए हम थोड़ा ही डाल रहे हैं। पाव भाजी थोड़ी थिक ही अच्छी लगती है, ग्रेवी वाली बिल्कुल नहीं अच्छी लगती है। बस हमने थोड़ा सा पानी डाला है, दो तीन चम्मच उतना डालिए जिससे कि आपके एकदम मिक्स लगे, ना ज़्यादा थिक लगे ना ज़्यादा पतली लगे। देखिए अच्छे से बन गई है। थोड़ा सा कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे ऊपर से, उसको मिक्स कर देंगे डाल के, सभी को मिक्स कर लेंगे। एग डालने के बाद भी मैंने एक दो मिनट अच्छे से भुना है इसको, अच्छे से मिक्स करके तोड़ते हुए हमने दो तीन मिनट इसको अच्छे से भून लिया है। जहाँ भी आपको लगे पीस बड़े हैं तो अब उसको, अब इसको बंद कर, गैस को बंद कर दिया। भाजी मेरी बन के तैयार है। अब इसको तड़का लगाएँगे तो उससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। एक चम्मच पहले मैंने ऑयल डाल दिया है, उसमें दो चम्मच हम बटर डाल देंगे।
दो चम्मच भर के मैंने बटर डाल दिया, इसको मेल्ट करेंगे। ऑयल मैंने इसलिए डाला कि बटर डालने में बटर जल जाएगा। तो ऑयल डालने से क्या होता है, बटर जलेगा नहीं तो हमने थोड़ा सा अब इसको मेल्ट होने देंगे। तो मेल्ट हो गया, अब एक स्पून भर के हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी, इससे कलर बहुत अच्छा आता है, इसलिए डाल दिया। अब गैस बंद कर दिया, जिससे जले नहीं, अब इसको ऊपर से तड़का लगा देंगे। देखिए कितनी अच्छी Egg Bhaji Pav बनना है, कितनी अच्छी एग भाजी बनी है। तो इसको बनाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है, बहुत एकदम डिफरेंट टेस्ट लगी, बहुत अच्छी भाजी लगेगी। अब एक तवा में चढ़ा दिया तो थोड़ा सा पहले ऑयल डाल दिया है, अब थोड़ा सा बटर डाल देंगे, इसको थोड़ा मेल्ट होने देंगे बटर को। तो पूरे तवे तवे में नहीं लगाना है, थोड़ी दूरी हम लगाएंगे, इसको कर दिया। अब इसमें थोड़ा सा पाव भाजी मसाला डाल देंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालना, बस थोड़ा सा हाफ टी स्पून में लेके हम चारों कर दिया। तो अब इसको थोड़ा फैला देंगे बस। अब इसी के ऊपर हम पाव सेकेंगे, जिससे बहुत अच्छा पाव में भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। इसको हम दबा दबा के ऐसे सेक लेंगे। एक साइड होगा, हम इसको पलट लेंगे, पलट के भी सेक देंगे। तो जो पाव खाएंगे तो एकदम सादी सादी फीकी नहीं से बहुत अच्छा पाव भाजी मसाले का बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा मसाला डाल के पाव को सेक दिया है। तो बटर के साथ पाव, पाव मसाले का बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो दोनों तरफ से हम देखिए फिर से पलट के हम एक बार सेक रहे हैं, अच्छे से सेक लेंगे अंदर के साइड। अब इसको निकाल लेंगे। अब देखिए एक प्लेट में मैंने निकाल लिया, उसी में भाजी डाल लेंगे। अगर आप लोग को बहुत ठीक लग रही है भाजी तो थोड़ा सा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा सा और पानी डाल सकते हैं, ग्रेवी लगा सकते हैं, लेकिन हमको ग्रेवी वाली नहीं, हमको इतनी थिक की वजह से देखिए कितनी अच्छी बात। थोड़ा सा ऊपर से हरे धनिया से गार्निश कर लेंगे। कितनी अच्छी देखिए Egg Bhaji Pav बना है। इसको ज़रूर बनाइएगा, खाई खिलाइएगा सबको, आप भी खाइएगा। देखिए कमेंट कर प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये आप लोगों को कैसी लगी। अच्छी लगी तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। अभी तक चैनल में कोई सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करिएगा, अपने फैमिली में फ्रेंड में शेयर करिएगा। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी ज़रूर दबा दीजिएगा जिससे मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये भाजी आप लोगों को कैसा लगा। Thank you.